तो प्राइब नाम मैं हूँ इमान शुद्वेदिय और स्वागत आपका अमारी खास पिश्क चर्चा में चर्चा के तहत आज हम बात करेंगे कॉंग्रेस के उस महत्वा कांख्शी योजना के लेकर जो अब अमल में आने जा रही हमारा आज का विशे है भारत जोड़ो कॉं इसने अपने उम्मीदों को आसमान तक पहुंचाने के लिए सहरा लिया है पद्यातरा का कॉंग्रेस पार्टी और पाध्यातरा का भी विशे रही और कहीं ना कहीं देश में एक अलग किस्मी की सामाजिक समरस्ता का बोद कराने में भी सफल रहे हैं चाहे हम बास सुनिल्दत्र के संदर में करें चाहे हम दिगविजे सिंग के संदर में बात करें इन तमाम नेताओं ने समय समय पर अपनी पदियातरों के मिया भी हासिल की अगर हम वर्तवान संदर्बों की भी बात करें तो च्छतितगड़ में जहां कॉंग्रिस पार्टी ने दो हजार अठारा में चंबतकारिक सफलता हासिल की थी उसमें भी एक बड़ा योगदान ततकालीन प्रदिश शद्र भूपेश बगेल की पदियातरा क भी माना जाता है तो ऐसे में कॉंग्रिस पार्टी को ऐसा लग रहा है कि एक लंबे समय से कॉंग्रिस के प्रती ना तो जन्ता में रुजहन रह गया ना उसके कारकरताओं में रुजहन रह गया दावा ये किया रहा है कि देश के हालात बहुत खराब हैं और देश को इस सम परीबन 35-20 किलोमीटर की यात्रा का शुबारम होगा। कन्या कुमारी से लेकर कश्मीर तक ही यात्रा चलेगी। राहुल गांदी पूरे समय इस यात्रा का हिस्सा रहेंगे। साथ सितंबर को राहुल गांदी इस यातरा को शुरू करने से पहले पिरबंदर जाएंगे जहांपर उनके पिता सुरगी राजी गांदी के निर्मम हत्या की गए थी वहाँ उन्हें पुषपांजली अर्पित करेंगे ये शद्धांजली अर्पित करेंगे को समय ध्यान भी लगाएंगे और उसके बाद कन्या कुमारी पहुँचेंगे कन्या कुमारी से शुरू हुई यात्रा 150 दिन तक चलेगी जिस जिस राजा के गुजरेंगे वहां से शामिल होंगे जिन राजों से यह यात्रा नहीं गुजरी बहां के 200 परितनीदी समय से मँपर इस यात्रा का हिस्सा बनेंगे ऐसा कारिकर्द्रा के इससंदर्वन वे व्यवस्था किया तकरीबन डिड़ घंटे तक उनका समवा चला जैराम रमिश बता रहे थे कि वहां पर कोई टेली प्रॉम्टर नहीं था राहूल गांदी के हाथ में कोई कागज भी नहीं था बिना कागज और बिला टेली प्रॉम्टर के तकरीबन 40 सवालों का जवाब राहूल गांदी तोड़ रहे या पार्टी की जिम मेदारियों से नाता तोड़ रहे चाहे वो गुलाम नवी आजाओ हों चाहे आनद शर्मा हर तरफ कॉंगरे बिखर रही है तो पार्टी को जोड़ने की जुरतों के समय पर भारत को जोड़ने को लेकर यातरा की शुरुआत किन उम्मीद अर्थात जो मनिश्य बैठा रहता है उसका स्वभाग भी रुका रहता है जो उठखडा होता है उसका स्वभाग भी उसी प्रकार उठता है जो पड़ा या लेटा रहता है उसका स्वभाग भी सो जाता है और जो विचरण में लगता है उसको स्वभाग भी चलने लगता ह इसलिए तुम विच्रण करते रहां यहां बात कही गई थी क्या राहूल गांदी और कॉंग्रेस पार्टी को सदियों पहले दिया गया है यह सूत समझ में आ गया है और उसी के तहत एक बड़े वर्ग में अगंभीर राजनितिंगी के तौर पर देखे जाने वाले है बढ़ाते हैं जिसका हैस्ता बनने के लिए हमारे साथ भारतिय राष्ट्री कोंग्रेस के राष्ट्री सचेव विकास उपाद्याइजी खास्ता और प्रजूद हैं और इन सब के बीच में अपनी बेवाक टिपणियों के लिए मशूर वरिष्ट पतकार रमीश शर्माजी भी हमारे साथ आप सभी का सोगत है चर्चा की शुरूत हम विकास उपाद्याएजी से करते हैं विकास उपाद्याइजी से शुरू करें उससे पहले दिगवीजा सिंग् ने इससी कहा है उससे सुनने पर जो इस यात्रा का जो मकसद है एक तेरा कदम एक मेरा कदम मिल जाये तो जुड़ जाये सारा वतन ये हम लोगों का एक मुख उदेश है अब हमारी वेबसाइट भी लॉंच हो गई है और उस वेबसाइट के माध्यम से हमारा ये प्रयास होगा कि जो भी इनके साथ जुड़ना चाहता है वो अपने आपको इस पर रेजिस्टर करें और हमारी और से उनको रिस्पॉंड किया जाएगा साथ में जितने भी हमारे भारे जोड़ो यात्रा के इवन्स होंगे उनका लाइव स्ट्रीमिंग भी उस वेबसाइट पर अवेलेबल रहेगा तो एक तेरा कदम एक मेरा कदम विकास जी आपकी तो पार्डी के लोगों के कदम साथ में नहीं पड़ रहे आप बाहर के लोगों से आवान कर रहे हैं एक तेरा कदम एक मेरा कदम क्या कहते हैं मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है जे बिलकुल विकास जे बिलकुल विकास जे हिमानसु जी बहुत-बहुत धन्यवाद आपका एक बड़े अहम मुद्दे पर एक बड़ी यात्रा पर आपने इस चर्चा को विशय में लिया है मैं आपका धन्यवाद दिना चाहता हूं इतने जिनों में पूरी होगी ये पूरी जानकारी आपके पास में मैं सिर्फ इस बात को कहना चाहता हूं कि आज देश में देश को जोडने के अफसकता क्यों पड़ रही है आखिर रहुल गांधी जी को आईये मिलकर भारत जोडते हैं इसकी बात करने के अफसकता क्यों पढ़ रही है नफरत की दिवार की को एकता की ताकत के रूप में बदलने की अवसकता क्यों पढ़ रही है इसके लिए जोड़ने की अवसकता क्यों पढ़ रही है महंगाई को हराने के लिए बेरजगारी को मिटाने के लिए अगर आज अगर इन तमाम चीजों से लडने के अगर एक एक नेता इस देश की पद्यात्रा करना चाहते हैं और इस देश में घुमना चाहते हैं और मैं समझता हूँ कि आज इसकी अपसक्ता है जहां पिछले मैं समझता हूँ दो हजार चूदा के बाद से आज भारत की सिती कहां से कहां चले गई आज भाई से भाई को ला लाने का काम हो रहा है जाती से जाती को लाने काम हो रहा है धर्म से धर्म को लाने का काम हो रहा है और इस समय आध देश को जोड़ने की जरुवत है और मैं समझता हू रहू जी इस बड़ी यात्रा के माध्यम से और ये गैर राजमितिक यात्रा के साथ साथ इसमें तमाम किजी लंबी चोड़ी बात कर दी पर मेरे दो तीन सवाल है देश को जोड़ने की जुरत है या पहले अपना घर ठीक करने की जुरत है कॉंग्रिस खुद बिखर रही है आप से अपने घर के लोग नहीं सुधारे जा रहे हैं आप देश सुधारने की दावा कर रहे हैं कैसे यकीन करेंगे आप अपने कारकरताओं की नहीं सुनते और चाहते हैं कि देश आपकी सुने आप और आप जैसे हजारों लोग और गुहार करते करते ठक गये रहुल गांदी से वह पार्डी का नेतरतर कीजिए अध्यक्ष पदों सभालिए कान नहीं देते हैं आप जैसे सम सब्सक्राइब यातरा लेकर निकल रहे हैं जब आपकी पार्डी का लंबे समय से लंब इतराश्टे का चुनाओ जैसे तैसे आप गोशित हुआ है 21 से शुरू आए 20 सितंबर तक ने अध्यक्ष दिया जाने थे जिसको अध्यक्ष अबनना है वह व्यातरा पे चल दिया है आप उनी लगता है आप कल भी उलजे हुए थे आप आज भी उलजे हुए हैं और आप कल भी उलजे रहेंगे CAP कहते हैं इस प्रकार से आप पूरे देश के अंदर आप कॉंग्रेस की बात कर रहे हैं या कंग्रेश के अंदर लोग संगड़ित नहीं है, es प्रकार की बात आपने अभी कई मैं इस चीज़ को नहीं मानता हूँ जिन लोगों ने पूरी एक सदी एक पूरा जीवन कंग्रेश के लिए काम किया और इस चीज़ों के राजने जिन्हों ने कि भारती समिधान के विप्रित्रे दस्ताओं पर काम कर रही भारती जनता पार्टी अलग अलग तरीके से CDI, ID, ED, income tax के माम के वजह से भी बहुत सारे निता इस पार्टी को ठोड़कर बहुत सारे निता नहीं जो लोग जो लोगों को कहीं भय है डर है वो लोग इस पार्टी से जा रहे हैं कोई कारिकरता इस पार्टी से नहीं जा रहा है इस पार्टी से लाकों और करोडों लोग दिल से जुड़े हैं ये पार्टी देश को आजादी दिलाने वाली पार्टी है और मैं समझता हूँ आज कौन सी राजनितिक दल का वेक्ती कौन सी राजनितिक पार् कि भी ङाने का काम करेंगे तो आप समझतीजे दिखिए गांधी डाणीजी की सोच इस तेख को लेकर जिस प्रकार से महत्म्ह गांधी जी की सोचती जवाल आलेहरू जी इंडरा गांधी जी राजिव गांधी जी लाल बाधु साज़ यह तमाम वो लोग है जिन्होंने इस देश के लिए सोचा मैं समझता हूं राहूल गांदी जी भी देश के लिए सोच रहे हैं मैं चेद्धा माणी जी का पास जाओं उससे पहले एक बार फिर दे सवाल दो रहता हूं बात को स्विकर कर लिया है अब जैसे प्रामा निक कार करताओं के आगरे को स्विकर कर लिया है क्या राहुल गांधी ने अध्यक्ष पद का भारी भरकम दायत्व, चुनोती, जिम्मेदारी उठाने के लिए स्विक्रती दे दी है या पीड दिखा गए अध्यक्ष के संदर में और यात्रा करने के लिए निकल रहे हैं कि इमान्चु जी, राहुल गांधी जी गांधी परिवार कोई भी कर सक्स ऐसा ऐसा नहीं है जो पीड दिखाने करा काम करता है, वो तो सिरा लड़ाई लड़ने वाले लोग हैं, इस जेस की जंता के हिट में कुर्बानी देने वाला परिवार है, चाहे इंद्रा गांधी जी की बात करें, चाहे राजीग गांधी जी की बात करें, जब उनकी बलिदान, जब उनकी कुर्बानी होई थी, तब वो प्रधान मंत्री थे, और मैं पहले भी आपको इस बात को कह चुका हूँ कि राहुल गांधी जी का ना कोई लोब है, ना कोई लालच है, अगर प्रधा पहले भी उन्हों लिखार और मैं समस्ता हूं कि अभी भी वह जरूर कॉन्घरिस पार्टी का mmली जितार है रहुता हुनल कि वह वह रूंकौनी सीविटहिता है। राहुल गांदी को देश की चिंता नहीं है ये भी चिंता मणी जी आप बताते है देश को किस कदर आपने बरबात कर दिया है कॉंग्रिस के लिहाँ से इसको लेकर राहूल गांदी अब सड़क पर उतर रहे हैं वो सड़क पर उतर के शाम को वापस घर में नहीं जा रहे हैं डेड़ सो दिन तक सड़क पर ही रहने वाले हैं 3500 किलो मीटर चलने वाले हैं कि देश में जिन-जिन को लगता है कि आपकी सरकार ने समवेधानिक संस्ताओं का नुक्सान किया है उनको साथ में जोडने वाले हैं चिंदवने जी क्या वागई आप लोगों के जाने के दिन आगे हैं कि इसका देश को जोड़ने का और एसे कोई सवाल नहीं है यह वस्तूता उनके नेत्रत में खोतेवे विश्वास को सभालने की कोशित वर है इसमें वो एक अपील को जुगाली करना चाहते हैं मात्मा गांदी के अंदोलनों की लेकिन उन्होंने लगातार असफल कारी किये है आप देखे से पहले उन्होंने दो करोड कि फिस तरह जोटे आंधो ईनुने कि अधियाक को यद मछिपान घंफीर शाइन के नंतलों के समयाह आपको चुक्रोड कराएं ने करा दिए कोई पूरे जग हसाई हुई वह खाना था करके एक बज़े आए और फिर उसके बाद छोले बटूरे खाने चले दो गंटे का उपवास किया तो इस तरह के यह जो उतले काम मगराजी रावल गांदी जी करते रहे हैं वास्त में इनका कोई विचार नहीं है को उनका नित्र तो खत करना चीह घेर गांदी को समाले क्योंकि गांधी लगाता रासफन हुए है चालीज चुनाव गांधी राहूल गांधी के नित्रक्त में इसलिए कोई कहिए समाले अब वो कमान ना चली जाए वह कोंगरेस की लिडरशिप इनके हाथ से ना चली जाए इसलिए इस तरह का एक आंदोलन के भई तेस्ट जोड़ेंगे अरे किसी राहूल गांदी का मुदार नहीं है यह देस्ट सांस्क्रेटिक तेस्ट जब आने एक राच्य थे तब भी कश्मिर से कन्या कुमरी तक दिवाली का दिपावली का दिफक जलता था यह देस्ट तो एक और कॉंगरत का नेता पैदल चल रहा है पसीना भार रहा है तो आप कह रहे हैं यह देश को जरुत नहीं है वातानु कोलित रथ में चलना इस देश की जरुत आप बताते हैं और अगर कोई नेता और कोई पार्टी जनता के बीच पैदल चलने के लिए संकल्पित हो रही है 3500 किलोमीटर चल रही है तो आपको लगता है यह देश की जूरत नहीं है वाकिए अखली बातों को लेकर कर रहे हैं पताइए कि सामाजी की भाजन हो रहा है तो नफरत का माहूल के खिलाफ हम यात्रा कर रहे हैं अब यह सबकर आपको चिंता दो सबसे पहले उस राशित के खिलाफ आप कारवाई करो उसको बाहर करो कॉंग्रेस से जिसने आज आज के दिन पी राजा के खिलाफ आंगलों को नारे लगाये सर से सर तन से चुदा करतेंगे और उनकी विदान सभा में आग लगा देंगे उस गंजा कसना शुरूब के हमको महगाई याद आगई तो पूल करके खोखली बातों को लेकर के यह पूरा अभियान है खुद का नेत्रत बचाने का खुद का अस्तिक चिंता मणी जी के दो निशकर्श हैं एक गांधी परिवार के प्रती कॉंग्रिस के अंदर अविश्वा आज़ी की बात गहर वाजब है मेहंगाई गहर वाजब है यह मुद्दे हैं नहीं देश में को और आए यह को ब्रोजगारी है चिंतामणी जी की दलील है कर दो इसके बड़े राजिदिक दल के प्रवक्ता है माने जी जी चितावने जी बोली बोली बने आप चाहिए आपको लगा कुछ संश्दन करना जाए कि इसमें कि बाला और सफिद नहीं हो सकता बेरोजगारी तुलनातमा कुछ समाप हो सकती है कुछ आपड़ों में ठीक हो में तराफ हो सकता है तो महेंगाई कभी बढ़ती है कभी घड़ती है तो यह जो फ्लेक्शुएशन वाली चीजे हैं इसको लेकर कि आप मेरे से सीधा पाड़ जवाब मांगें मैं नहीं है जवाब होते हैं तो स्लेंडर की 10 रुपे कीमत बढ़ जाए तो आप पूरी दिल्ल रहेगी वेश्वी किस्तर पर एक इसकी बात कर रहे हो आप कैसे बात चलेगी चिंतामण जी बहराल हम अपनी चर्चा को आगे बढ़ाते मुझे रमेश शर्माजी के पास जाना है पर उससे पहले निशांत वर्माजी का विशेश प्रेम रहा है चिंतामण जी से भी और च अपने इसना गंबीर मुझा उठाया है क्योंकि देशी एक बड़ी राजनेतिक पर्टी बुच्टा उठाया है तो यह जरा मुझे हिल्लाए बद चिंतामणी जी गौर फरमाईएगा अंग्री जहां के तो आंदोलन हुआ पहत चोड़ों आजादी के बाद नहरू जी शास्त्री जी ने आंदोलन चलाया सरकार में रहके जिसे कहा जा सकता है भारत घड़ो घड़ो मतलब बनाना इंदिरा जी आई से लेके अटर जी तक एक आंदोलन सरकारों ने चलाया जिसको कह सकते है बार घड़ो यानि आगे बड़ो इस देश में पिछले आट वर्षों से भारत तोड़ो चल रहा है और मैं समझाता हूँ ये भारत तोड़ो कभी गौर फर्माईएगा के इन आट वर्षों में भारत की अर्थ यवस्ता, कम्यूनल हार्मनी, विदेश की उनीती और महंगाई अगर मैं ये चार मुद्धी भी उठा करके इस तमय आकरों के सहथ भारती जन्ता पार्टी और उन तमाम लोगों के साथ अगर बहत करूं तो वो नहीं कर पाएंगे बहुत संक्षिप्ट में अगर कहना हो शुरुवात में, तो महंगाई, चिंतामनी जी कहते हैं महंगाई नहीं है आपने सही परमाया था दुएदी भाब, कि जब ये विपक्ष में होते हैं, तो इनके मजीरे बज जाते हैं, इनके ढोलक बज जाते हैं, अगर रुपिया इधर से उधर हो जाए तो लेकिन जब ये सरकार में होते हैं, तो ऐसा लगता है कि जैसे बचाव की मुद्रा में अगर आज आप इसी नयंसुक, सूरदास, अंधे, बहरे, काने, गूगे, लंगडे, लूले, साले, सफेट से भी पूछ लेंगे कि इस देश में महिगाई है या नहीं, तो वो जवाब देगा, हाँ, लेकिन सिरफ अंधभक्त कहेंगे नहीं, अगर आप देखें ये 75 वर् बेरोजगार है, और इनके आखड़ों की कोई आवेशक्ता नहीं है, इधर, उधर कहीं भी नजर गुमाओ, एकी आवाज आती है, और अब तो सखंद के कार्याले में जाने वाले लोगों की भी आवाज आती है, कि रोजगार का क्या हो, दुवेदी साब, इस देश की, आप चर्चा करने से भागेंगे, क्योंकि उस अर्थ विवाज में या तो इस देश के लोगों को सब्सक्राइब, और या फिर इस समय एक दम जूट बोला जा रहा है, तो आपने आपको विवस्तित कर लिया है, कि अब देश को ठीक करने के लिए वो बाहर निकले, उनसे अपना संग्ठन ठीक नहीं हो रहा, संग्ठन विवस्तित नहीं हो रहा, संग्ठन के संदर में फैसला नहीं हो रहा, चल दिये देश ठीक करने, क्या आपको नहीं लगता है, हम सुद रहेंगे, जग सुद रहेगा वाला से दांत लागू होना चाहिए, पहले कॉंग्रेस क तो खुट को ठीक करना चाहिए उसके बाद देश ठीक करने निकलना चाहिए क्या कहते हैं डाटर साथ आपने प्रोग्राम की शुरुआत में ही साफ कर दिया था और ये बताया था कि इस यात्रा में जो पद्यात्रा कश्मीर कन्या कुमारी के बीच में चलेगी कांग्रेस की इसमें तिरंदा होगा कांग्रेस का जंडा नहीं होगा इसका मर्म समझने की आवशकता है इनों ने जो लोगों को दावत दी है कि आकर के हमारे साथ चुरे वो कांग्रेसियों को नहीं, देश के लोगों को SC, SC, OBC, महिलाए, बच्चे चाहे कहीं के भी हो किसी भी राजनेतिक दल को पसंद करते हो, किसी भी वर्ग के हो लेकिन अगर वो वंचित महसूस करते है किन आठ वर्ग के अंदर उनको वंचित रखा गया, चाहे, पढ़ाई के लिए, चाहे, न्याए के लिए, चाहे, माईलाओ के आग, उत्विड़न के मामले में, चाहे, शिक्षा के मामले में, चाहे, किसी भी प्रकार के मामले में, अगर वंचित लगते हैं, तो आप आईए, ये कॉंग्रिस जोडने की बात मत करी है मैंने पहले कहा भारत से अंग्रेजो भारत पोड़ो उसके बाद अंग्रेजो के बाद जाने के बाद भारत बड़ो और उसके बाद भारत आगे बड़ो और आज जो भारत पोड़ो चल रहा है इसको जोडने का जो भारत जोड़ो है ये सिरफ communal harmony को Hindu-Muslimान को लेके मद देखिए इन्होंने हर field में चाहें डिफेंस हो सेना के नाम पे vote मांगते हैं वो शरम नहीं आती उसी तरीके से आप देखें तो Hindu-Muslimान करते है सिको को दलितो को ऐसी ऐसी किसको न्याय दिया है महिलाओं के लिए बड़ा कहते थे रेप टैपिटल दिल्ली आज पूरे देश के अंदर पूरी जगे ये भारत के ऊपर क्या हो रहा है हम नहीं जानते लेकिन किसी भी तरीके का आप देखिए अर्फ जवस्ता मैं बताओं एक लाइन और जोड़ना चाहता हूँ किसी भी परिवार किसी भी देश को जब तूटना होता है तो वो अर्फ जवस्ता के आदारी तूटना है अगर परिवार में अर्फ जवस्ता नहीं बची तो पतनी या पती घर छोड़के चला जाएगा अगर पता नहीं बची तो लोग छोड़के चले जाएगे और अबलम यह है कि यहां से जाएंगे का तो निशान्दी जी हमें यह बता रहे हैं कि देखें आप कॉंग्रस को ले की ज़्यादा बात मत करिए अभी विशे देश के संदर में भारत तोड़ो अभिहान पिछले आठ साल से देश में चल रहा है और इससे चिंतित होकर राहुल गांदी भारत जोड़ने के लिए निकले हैं कॉंग्रस से इतर पूरे देश का आवान कर रहे हैं रमेश शर्माजी वरिष्ट पद्गार हमारे साथ है क्या इक्तिफाक रखते हैं निशांद वर्माजी के इस आखलन से या रमेश जी को भी लगता है पहले कॉंग्रस को ठीक कर लेते हैं कॉंग्रस मजबूत हो जाती दो देश को मजबूत करने का भ्यान भी शायद जादा सुद्रड तरीके से आगे निकल पाता या कोई और निजरिया है रमेश शर्माजी आपका जितने निशकर्ष अभी तक हमारे तीन पेनेलिस्ट ने दी हैं उसके इतत मैं इस यात्रा को दो अलग-अलग परीचे से देखता हूँ लेकि इस यात्रा से इसमें कोई शक नहीं कि कॉंग्रेस का जन समर्थन बढ़ेगा और उनके भीतर जो तूतन हो रही है वो रुकेगी अगर आप इसलिए कुछ वर्षों से देखे तो कॉंग्रेस का जन घट रहा है और कॉंग्रिस के भीतर भी तूतन हो रही जो दो नाम तो आपने आज लिए हैं इसके अलावा मद्यप्रदेश में भी तूते हैं लोग हमारे नगरी निकाय चुनाओं में लोग तूते हैं राजस्थान में तूते हैं देश में शायद ऐसा कोई से प्रांथ ह जहां पर लोग कॉंग्रिस से छोड़ नहीं रहे हैं यह बात तही है कि इस यात्रा से इसमें जो टूतन है वो रुके गी और राहूल गांदी जी को लेकर करके जो टीका टिपणी हो रही है वो भी कम होगी इसमें भी कोई शक नहीं जो आपने सब से पहले पैकेज में कहा कि जिन लोगों ने भी पदियात्रा किये है उससे उनका संग्थन और व्यक्ति दोनों में निखार आया आपने गांदी जी का भी नाम लिया मद्द प्रदेश में सुंदरलाल पटवाजी ने पदियात्रा की थी बस्तर से जाववा तक तो सरकार बन गई थी 1990 में कांग्रेस को मद्द पूत करने के लिए व्याय ए το है अब दूसरी बात आते हैं कि भारत को जोड़ो और भारत को एक मद्द करो और मेंगाई या बेरुछगारी इस पर मेरी राय बिलकुल अलग है इसका कारण है कि भारत को जोड़ने का जो काम अगर हुआ है तो वो इसी आठ वर्ष में हुआ है, मोधी के राज में हुआ है आप मुझे बताइए, बहारत को किसमें तोई दिया था 1946 का जो डारेक्ट एक्सन सा मुस्लिम लीग का उसमें 20,000 लोग तो अकेले कलकते में मारे गए ते, कहां थी वो हर्मनी 1922 की जो मालावार के हिंसा हुई है, एक तरफा दो जिले खाली कर दी गए ते, लाशों के धेर लग गए थे लाशें उठाने वाला कोई नहीं बचा था तो भारत के बटवारे में ऐसा नहीं है कि अकेला भारत की बटवारा हुआ जर्मनी का भी बटवारा हुआ और कई देशों के बटवारे हुआ है आप मुझे बताई इतनी ही सा कब हुई थी कितने लोगों को लाशों के धेर लगए लाखों लोगों के तो कुल मिला करके वो जो बटवारा है जो नफरत है वो तो पहले से ही रही है भारत जोडने का सबसे पहली बार में तारीफ करूंगा मोधी की जिस तरीके के कश्मीर मे धार 170 लोग डालेंगे तो जो असाठ्य को स्थाफित किया गया यहां पर उसाठ्य को सब्सक्राद पर करने काम इसरकार में कर रहा है जोग कहते हैं कि आजादी कि एक दल में बीखाई ऐसे चंद्शेखर आजाद में क्या था बात सिनीक्टाह्ती क्या आप मुझे बैनं सरश्वती से लेकरक बेवेकानंद वेकानंसे लेकरके लाला हंस्राज सब्सक्राइब आजादी में देश के एक एक आधिमी का योगदान है यह यति का डल उपको रोखोंगा आजादी गांडी जी नहीं तो आपने मुझे इतने सारे नाम गिना दिया इसके साथ में भी बाकि लोगों ने क्या किया इन लोगों ने नहीं करेंगे आप नहीं करेंगे कि इंदरा गांदी ने इस देश को एक करने के संदर में कोई योगदान दिया क्या आप नहीं मांते हैं कि लाल नरिद मोदी कोशे दे रहे हैं आट साल के संदर में और चाहते हैं कि इसे देश की विकार करें और अगर गांधी जी का योगदान बाकी की योगदान के मुकाबले जादा महत्वपूर्ण माना जाता है लाखो करोडों को प्रेरित करने वाला केवल देश में नहीं बलकि दुनिया में माना जाता है पूरी दुनिया में जिस नाम को मानिता दी जाती है अगर उसे इस देश में अत्रत सम्मान मिलता है तो उस पर हम लोगों को एत्राज हो जाए कि गांधी को इतना ज़्यादा सम्मान क्यों दी जाता है जाए जाए तेखे जहां दो अलग-अलग बाते हुई कि तीनों बगताओं ने आठ साल की बात की थी इसलिए मैंने केवल मोडी का नाम लिया मेरी द्रश्टी में महरू जी को लेकर के मेरी रायर अलग है लेकिन लालबाद बुरु शास्त्री का योगदान पनम योगदान है इनराजी को केवल आपात काल हटा करके मेरी प्रज्टी मेरी जटिकत बहुत अच्छा परश्ट है इतना बहला इंसान इतना शरीप इंसान इतना सरल इंसान कई बार तो मुझे लगता है कि उन पर कोई प्रग्या काम करती थी कहीं ने कहीं वो पूर्व जन्म में कोई संत पुरुस रहे होंगे राजीव गांधी जी जो मेरा उनका गत्तिकत परश्ट है और मेरी उनकी बात्ची सब होती थी जब वो पाइलट थे और राजीव ती में नहीं आये थे और उस बखत का मैंने इंटर्वी छपा हुआ जिस अक्वार में मुस्ते में काम करता हूँ जी सारा का सारा रिकॉर्ड है जी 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 सारी के सारी यात्रा है दूसरा बेरुजगारी और एक महँगाई सरकार किसी की भी हो वो कॉंग्रेस की हो भाजपा की हो किसी तीसरे की भी आजाए बेरुजगारी के लिए समाज को जागरित होना होगा मुझे आप ये बताइए हिमाशु जी आप मेरी बास से सहमत होंगे चीती से लेकर हाती थक इतने प्राणी हैं उनकी फंख्या के तुल्णा में मनुश एक प्रतिश्ब भी नहीं है जापम्लप के बाद चार सून यो रेक, इतना है मनुश चीती से लेकर हाती थक सारे प्राणी अपनी रोठी की व्रौस्ता करते हैं अपने जोड़ा बना लेते हैं, संतान को पैदा करते हैं, उनको खाड़ा कर लेते हैं, सुरक्षित इस्थान पर सौने के लिए इस्थान ढूंग लेते हैं, उनको किसी सरकार की जरुवत नहीं पड़ती हैं, लेकर ये मनुश्य है जिसके बारे में लोग कहते हैं कि सबसे ज पर बच्चे पर बच्चा बड़ा हो पड़ लिखे और किसी अच्छी जगह नौकरी करें इसके बजाए हमको सोचना चाहिए कि बच्चा अपने पैरों पर खड़ा हो एक उधारन में देना चाहता हूं आपको कर्षी पर नहीं बैखता है लेकर जूता जोड़ने वाला बंदा है वो आपको जूते नहीं जोग रहा है तो नौजवान को मालिक बनाईए सरोजगार बनाईए उसकी प्रतिमा उसके शिर्फ इस पर समाज की जागरती होना होगी बात तो बहुत ठीक कह रहे हैं आप रमेशर मजी लेकि दिक्कत यह कि ऐसा ग्यान राजनेतिक डल सत्ता में आने के बाद देना चाहते हैं जब तक वो विपक्ष में रहते हैं तब तक यही बताने की कुशिश करते हैं चाहे वो कौंग रो बाजबाग ओ वामबत्ती हो आ शक्ता में सत्ता में आने का मौका देखे, देखे नौकरी ककर लायं ना लगा देता एं से कही एगा मैं शुक्रिया करूए कि आपने हस्चेफ किया रमेश भी मुझे बड़े हैं उमर में मैं नमस्ते करता हूं उनको तर आप ऐसी गोलगोल बाते करप्या ना करें आप बहुत परिश्ट है आठ वर्ष के संदर्व में बात वो बेती आप ने का के नरेंदर मोदी के बारे में आप बड़ी कि आपको टोका तो फिर आपने सारे जवाला नहरू से लेके संदिना किये हाठ वर्ष के अंदर नरेंदर मोदी की बात नहीं करेंगे तो किस की करेंगे आप तारीज करना चाहें बिल्कुल कर सकते हैं लेकिन उन्होंने इस देश का जो भठ्टा बिठाया आ आप पिर इसके इसाब से एकदम से चले गए कि हाँ आप जवाला नहरू से लेके रख करने लगे अटर जी और इंदरा जी करने लगे तेकिन ऐसा मौकर क्यों आया क्यों आपको ये कहना पड़ा मैं आप से इसने गुजारिश कर रहा हूँ कि देश में बहुत गलत बाते चार्णि प्रहूं हैं जब हम लों ऊजवल जाते हैं कि देश को बांधा जिस देश के अंदर आपने पहले के बले हातंक जिसे अन ऑ sorts भी आया गिनाया लेकिन क्क्या बता सकतें कि नरेंद्र मोधी की सरकार में फिछले आठ सार में सब्सक्राइब आतंग पादी हमले भारत पे हुए इंकर्शन हुआ सबस्क्राइब चीन का हमारे उपर आकरोश आया वहाँ तो वो फिसड़ी निकला उसके बारे में तो हमारे को बोलना नहीं है देश को मिलाया देश को तोर-टोर करके हिंदू-मसल्मान के इसाफ़े पंजाब को अलग करती है पंगाल को अलग सब जगे वो जाकर के जो रैलियों में भाशा बोलते है उससे क्या ये नहीं मालूम करता कि वो देश तोड़ रहे है और उस व्यक्ति की तारीब करना कोई मजबूरी हो सकती है गाले लेकिन मेरी नहीं तो निशादे जी की तो अपनी राय बहुत इसपश्टी रहती है इसमें वो ज़्यादा छुपते छुपते भी नहीं है लेकिन निशादे जी जो भी कहें पर देश का मानस भी तो सामने अपना जनादेश की रूप में भाव्यक्त करता है नरेंदर मोदी वो कर्शमाई शक्त है जो इस देश में लगातार दो बार तीन दशक के बाद इस पश्ट भहुमत की सरकार एक दल की लाके दे रहे हैं देश का एक बड़ा वर्ग है जो नरेंदर मोदी में इस देश के वरतमान और बवश दोनों को देखता है इससे इंकार नहीं के सकता पर राहुल गांदी भी निशानत वर्मा जैसे ही सोच रखते हैं उनका मानना है नरेंदर मोदी का होना देश के लिए ठीक नहीं है पर एक बड़ा वर के कॉंग्रेस में मौझूद है जिसको लगता है राहुल गांदी का रहना कॉंग्रेस के लिए ठीक नहीं है कॉंग्रेस का तब तक भला नहीं हो सकता है जब तक राहुल गांदी रहेंगे चिंदामणी जी अब समय है मैं विकास जी से थोड़ा सा बात कर लूँ और विकास जी आप से जानना चाहता हूँ आप बार-बार इस वईशे को टाल दे रहे हैं कॉंग्रेस योग का कॉंग्रेस पे भरोसा नहीं बन रहा है कॉंग्रेस नेतरत्व का अपनी पार्टी के कारकरताओं नेताओं पे भरोसा नहीं बन रहा है राहूल गांदी की शिकायत रही मैं अकिला लड़ा रहा था नरिन मोदी से पार्टी का अन्य नेताओं ने साथ नहीं दिया आप से जानना चाहता हूँ वो अविश्वास के अभी भी बना हुआ है इसी राहूल गांदी को हिचक है इसलिए राहूल गांदी जो है पीछे हट रहे हैं पहले यह यातरा दो अक्टूबर को शुरू होने वाली थी गांदी जैन्ती के दिन साथ सेतंबर कर दी राश्ट्री अद्धक्ष के निर्वाचन के दौरान कर दी क्या है ऐसा कॉंग्रिसियों के प्रती राहूल गांदी के मन में भै जो उन्हें असमंजस्में डाले रखता है बताई यह ना हुए अभी चिंतामणी जी की बात भी मैंने चुना और यही राहूल गांदी जी है इन्होंने यूपीय की दूसरी सरकार प्रनी तब राहूल गांदी जी का नितुत था मद्ध्य प्रदेश पंजाब करनाटक च्छतीजगर्ण यह तमाम वो प्रदेश है जहां पर सरकार चिंतामणी जी तो भार्ती जन्ता पाटी है उनका पाटी के उनका विचार धारा अलग है लिकिन चुनल रहता है लेकिन मैं इमान्सु जी आपको एक बात को पहना चाहता हूं यह पिछले आठ सालों में आधडेश की इस्तिति कहां है जो तो तो सवीधान की जो विवस्ताइं हैं उससे चेर-चार करने के अब सक्ता पढ़ रही है जो एडी आईडी या इंकम टेक्स जैसी संस्थाओं का उप्योग किया जा रहा है जो जिन प्रदेसों में जो जन प्रतिमजी जो राजनितिक जल के लोग जीत कराते हैं उनको प्र रही पाथ सबसस्द नें उनको तो सबटन उनकी काम कर लिया आप उनकी जरूप उनको लग रहा है कि अगरा है कि अब उनकी जरूप उनकी जरूप नहीं है मेरे दो सवाल हैं आपसे आपने का सदन तक लड़ने वाले एक ही नीता है थोड़ा कम आखलन कर गया आपको ये कहना जीए देश से लेकर विदेश तक लड़ाई लड़ने वाले एक लोते नीता है भाजबा का तो कटाक्षी ये रहता है राहूल गांदी आजे समय देश में आजे समय विदेश में तो ये बात बार-बार जहन में आरी है विकास उपध्याजी कि क्या वाकरी राहूल गांदी एक सो पचास दिन तक पदियात्रा करेंगे ऐसा तो नहीं बीच में किसी भी कारण के कारण से चल दें एक सवाल कोई है और दूसरा मेरा आप से जानने में बड़ी दिल्चस्पी है आपका केज़ सरकार पे इतना भरोसा कैसे हो गया कि वहार राहूल गांदी को डेड़ सो दिन तक खुला छोड़ देगी आप लोग बीच में बता रहे थे एड़ी की कारवाई गांदी परिवार को फसाने के लिए है एड़ी की कारवाई राहूल गांदी को उजहाने के लिए है क्या ये डेड़ सो दिन का कुशन तो नहीं ले लिया कि डेड़ सो दिन की पध्यात्रा है अब डेड़ सो दिन तक तो एड़ी फीड़ी कुछ काम ना करे इतना तो सुनिश्चित हो गया यह आपको अंदेशा है कि पता नहीं जेड़ सो दिन तक यह लोग हमें चलने भी देंगे की नहीं देंगे क्या है आपका आगलन विकास जी कि इन तरकार में भरोसा है या नहीं है इस देश को डोरने के लिए रहुल गांदी जी नहीं है और इसलिए आज इस प्रकार से सदन से लेके सलक तक बाकी से चाहे नोडबंदी की बात करें जब करोना की अवश्ता हुई थी उसकी बात करें अगर किसी ने आवाज उठाई है तो सिरिप और सिरिप एक ही राज उन्होंने कही वह वह बात आने वाले जिरों में सच साबित हुई आज भारती जनता पार्टी के सबसे बड़ी चिंता यह है कि अगर इस देश में कोई नेता है कोई राजनितिक दल है जो आज उनके सामने खड़े होके लर सकता है तो भारती कॉंग्रेस पार्टी है इसलि केंडर में भारती जनता पार्टी की सरकार है और जो वातावरन आज मुंबई महारास्त में बना दिली में बना घो वाता आप घृन टकांदरपदेश और तेलंगाना में बना कोई इसशी पिस्तिया शी कालि कि इज आईडी इनकम टैक gelir nothing अब बिहार का जोनत पुद्धा हमारे सामने आई ती इसमें निटीज कुमार उनकी अलाइंस पार्टी के निता थे मुख्यमंतिर भारती जनता पार्टी और निटीज कुमार जी एक साथ सरकार बनाये थे लेकिन निटीज कुमार जी ने उनको छोड़ दिया अगर भारती जनता पार्टी की अपनी ताकत होती भारती जनता पार्टी की अगर इसकी है रहे हैं राहुल गांदी ही हैं जिस पे देश को वरोजा राहुल गांदी हैं जो लड़ रहे हैं राहुल गांदी ही लड़ सकते हैं और पूरा देश जानता है और बाजबा इसलिए चिंता करती है इतने कमाल के नेता राहूल गांदी है और आपकी पार्टी के आखड़े क्या है 2004 में आम चुना हुआ 44 सीट 545 में से बाजबा 282 कमाल के नेता राहूल गांदी सीटें 2019 में भारजजन्दा पार्टी की 303 कॉंग्रिस 52 थोड़ा ऐसा दिलग रहा है आप दावों में अपने नेता के अप्रदी जादा ही मुग्द हो गए है और इस मुग्दता के जल्दे वास्तिविक्ता से कड़ जा रहे इसी भी राजिनितिक डल की का पैमाना उसकी हार जी से अगर आप देखते हैं तो मैं समझता हो सरकारे तो आती है और सरकारे जाती है दोびहुमत किया आज वो लोग पस्ता रहे हैं पेट्रोल डिजल महंगाई की बात करें विरुजदारी की बात करें और हर चीदों की बात करें तो आप देखें कहीं न कहीं आदमी भारती जंता पार्टी से परिशान है विकाद उपाद्ध्याई जी इस बात पर काइम है राहूल गांदी के संदर में ज्यादा वो कुछ ब पर चिंतामणी जी की परिशानी को लेकर मैं फिर बात करना चाहता हूं एक सपना आपने दिखाया था 2014 में एक आभा मंडल बनाया था और उस आभा मंडल में उस वाता वरन में सब कुछ 2022 तक हो जाना था किसानों के आय दुगनी हो जानी थी सब को पके मकान मिल जाने थे अब क्या या दो हजर बारीस आ चुकी है अता पता नहीं है इन वादों के पूरा होने का क्या आपको नहीं लगता है वाकि अब कॉंग्रेस सही समय पर सही चाल चल रही है आपका मामला उतार पर है तो लिए कॉंग्र को लग रहा है कि अब अपने के चड़ने का समय आ गया है राहुल गांदी इत्याद रचने के लिए निकलने जा रहे हैं साथ सितंबर को चलने देंगे या बीच में रोक देंगे कि दो तीन विश्यों पर बात करना चाहूंगा सत्रे बहले तो अधर्णी निशान्त जी के बारे में कहना चाहूंगा कि वो इतने उस से भरे हुए हैं अपरत कह सकते हो पुदी जी के परती भाज़े पाके परती कि वो मानसिक रोक तक उन्हें ले जाती है कि मानसिक उस तक कुछ जो अच्छी वात है उसको अच्छा भी कहो निशान जी आप तो बड़े विद्वान व्यक्ति हैं कितने सारे संदर्वों के साथ बात करते हैं तो थोड़ा जो पूर्वाग्र वह आप छोड़ दो आप बताएए देश में कोई दंगे नहीं हो रहे हैं देश में आपके जो चापे हैं आपके भृष्टा चाहर पर वह आपको असमिधानिक लग रहे हैं वह गलत लग रहे हैं वह भाज़पा करवा रही है अब उस पर दोना के आप उस पर बात रखो अपनी के क्यों ऐसा हो रहा है कि कितने अजारों करोड का आपने एरा पेरी किये अप इसको ठंडे बस्ते में डालने की कोशिद है क्योंकि जो जिसे आप बताई कि आप पार्टी कर रही है वो गुजरात जारी के कि अगर बताए ताकि हम गुजरात गहते हैं इसलिए उनकी ग्रफ्टारी होना पते हैं क्योंकि तथ्य हैं वेसे ही खूद सुप्रमंडेम स्व करके खुद को बचाने के लिए देश चोड़ने का नाम ले रहें मैं फिर से कहता हूं कि यह जो पुरा बापु के और महत्मा गांदी जी के आंदलोनों की जुगाली कर रहें नकल कर रहें इस तरह करने से हमारा और सायोग किंगा ले रहें सिविल सोसाइटी का कम्यूनिस्ट पार्टियों का कम्यूनिस्ट विशार को तो यह वही गेंग है जिसने जो पिसान आंदुलन के पीछे थी वही योगेंद्र यादव और उसी तरह के लोग तो कुल करके यह उनका प्रेंचाइंड जिस पर राहूल गांदी जी चल रहे हैं तो अने वही योगे देश के लिए खत्रा है देश द्रोई है और आप देश की मजबूती के लिए काम करना हो फिर भी यह लोग खुले आम भूंग रहे हैं थोड़ा इसपष्ट करें ना कैसे लोग फोड़ा पता चले देश को तो यह मुस्लिम एक्ष्ट का विरोद करें उनकी लिंदा करें नहीं निकलता आताक वादियों के खिलाब एक शब्द नहीं बोल पाते हैं और राजस्तान को इन्होंने जिहादी स्टेट बना दिया जहां जहां इनकी सरकार है जो जहारखंड और 36 गड़ में इनकी सरकार है तो महां देखने में आ रहा है कि स्कुल की शुटी किस तरह हो सब्सक्राइब लेकिन पुल करके राजस्तान को जिस तरह जिहादी घटनाओं की स्टेट बना दिया है वह इनिके सरकरस्ति में हुआ है मैं निशान जी के पास में और रमेशी के पास जाओंगा आखरी दोर की बाचित के लिए एक समाल मैंने आपसे किया था आपने उसका पचास दिन राहुल गांधी को चलने देंगे नहीं चलने रहें इसका उत्तर देदी रहे इतने बड़े नेताब है पार्टी तो इसमें ते नहीं करती जो कुछ ते करना वह एजंसियों को ते करना है और उनी से बचने की कोशिस में यह यात्रा है तो सब्सक्राइब कॉन्גरिस को और रहुल गांधी को कुछ ना कुछ लापतों होगा आपका होगा जे तो जो जनता का विश्वास को वापस हास्ल कर पाएगी क्या आप यकीन के साथ है कि राहुल गांदी अचानक सियात्रा को बीच में छोड़कर किसी और काम के लिए निकल तो नहीं जाएंगे क्योंकि राहुल गांदी के संदर में पिछले दो दशक में भारती जन्ता पार्टी ये स्थापित करने में कहीं न कहीं सफल रही है कि वह एक अगंभी राइन दिग्ये हैं वहाँ गंभीड़ता के साथ विश्यों को नहीं लेते हैं आपका आख़र ठीके डॉक्टर साब पस्ते पहले तो यहीं तो शुरू करूँगा कि आपने जो सवाल किया कि कॉंग्रिस बिखरी हुई है लोगों का ऐसा उससे विश्वात नहीं है यह शब्दावली आई ही कुछ वर्षों में इस तरीके से है क्योंकि आजपा ने पंप किया है बोल बोल के इन बातों में हकीकत यह है कि भारती अंता पार्टी ओवरॉल पांग्रिस से बहुत दर्ती है और इसी लिए कॉंग्रिस मुक्त मारत होने के बजा है आज ही क्या आज आता है कि सीटे कम हो गई फला राजियों में सरकारे क्रम हो गई लेकिन बहुत बड़ा गर अभी चिंतामणी जी के बक्तवी में दिखता हा था कॉंग्रिस के प्रती कि बाई देखो वो खाली 34 गड़ो राइसान की बात कर रहे थे दंगों की मैंने बात करी तो वो मुझे चेरे जूट मत बोलो तो मुझे ये भी बता देगो कि जब नमस्ते ट्रम्प एहमदाबाद में हो रहा था तो दिल्ली दंगे चीन करवा रहा था शाहिन बाग में राइट विंग के लोग जाके गोलिया चला रहे थे क्या उनको अमरीजा ने बेजा था मैं इस तरीके से अगर सेहरिस्त बना करके बैठूंगा आपका प्रोग्राम महुत कम छोटा पड़ जाएगा समय का लिए ये जूट बोले कि जो कला है ये भार्सियंसा पार्टी की है चुलू से कहते आए हैं नहिरू खराब, इबरा खराब, वीजे की खराब, राहुल कराब, राजीर खराब, ये उनका दर है और देखिये तो नरेंगर मोदी पूरी तरह से इबरा जान्दी की कौपी कर देए कि कोशिश करते हैं दूसरी तरफ अगर आप देखेंगी तो आपने सवाल किया कि इसमे राहूल को क्या फाइदा होगा, कॉंग्रेस को क्या फाइदा होगा, सभाविक सी बात है कि जब देश बिखर रहा है, कॉंग्रेस नहीं, कॉंग्रेस के तुछ नेता छोड़ के जा रहे हैं, उनकी डेमोक यह हपीकत है यह में आम इंसानों की भाशा में बोल रहा हुता तुने समझ में आए अगर पॉंग्रेस में से नेता पोड़के जाते तो विकर नहीं रही क्योंकि पिछले आठ वर्षों में वो जो मार्ग दरख्षक मंदल था उसकी पर एक बैठर सक नहीं कर आई यह लोग तो साइड लाइन कर दोते हैं और देश को इसमें आवशक्ता भले ही रावल गांदी की हो या ना हो लेकिन पॉंग्रेस को नहीं लेकिन देश को एक तास आने की आविशक्ता है यह चोटे-चोटे जो इन्होंने चला रखे आम आदमी पार्टी और मंदाब अंदर भी ताइट के जो वोट काट करके भाज़पा को वह 25 पतिस पतिश चला देते हैं तासी वो जीत जाएं यह नौटन की बंद होनी पड़ेगी लोगों को एक जु पक्षा हो रही वलाना हो रहा है तो भाई उनको आखे अपने चक्षु कोलने की आविशक्ता है लेकिन अगर वो नहीं कोलेंगे तो भी बटा हुआ पच्चितर प्रतिश्ट 75 परसेंट जो वोटर है वो इस 25 प्रतिश्ट को बुरी तरह हाराएगा यही भार्ट तो कुल म बाचित के लिए रमेश शर्माजी आपके पास आना चाहता हूँ और आपसे समझना यह चाहता हूँ कि क्या इस यात्रा के माद्यम से जैसा आपने पहले कहा मैंने भी अपने आकले में कहा कि पद्यात्रा से लोगों को लाब हुआ है क्या राहुल गांदी भाजबा की तम बड़ा महतपूर्ण है और आपसे इसके संदर में एक पूर्ण सबिक्षा की अपिक्षा हूँ इस पद्यात्रा से इसमें कोई शक नहीं कि जन सामाने में और कॉंग्रेज के भीतर राहुल गांदी जी की सुईकारिता बढ़ेगी और वो यह सुईकारिता किस तर्की होग कितने प्रतिशत होगी यह यात्रा वोट को कितने प्रतिशत प्रभावित करेगा यह आने वाला समय बताएगा लेकिन उनकी सुईकारिता कॉंग्रेज के भीतर भी और कॉंग्रेज के बाहर भी बढ़ेगी जो एक प्रकार से पूरे देश में भी समाज में भी और कॉंग् लेकिन इस यात्रा से राहुल गांधी जी का विश्वास बढ़ेगा लेकिन अब भाजपा को कितना लाब पहुंचेगा कितना नुकसान पहुंचेगा यह आगी भी कहा जा सकता अगले एक वर्ष में यह जो सरकार है नरेद्र मोजी जी की सरकार है क्या कदम उठाती है इस प रही कि देश को बाटने में और समाज को बाटने में यूजन पुर्वा काम अगर हुआ है अंग्रेजों ने जो किया है आजाती कि बाद उस पर रोक नहीं लगी यह बाद कहने में अगर काम्याब रहे तो इस यात्रा का लाब उनको मद्दी स्यात्रा का भाजपा को नुक करता है कि यहां इतने बहुत ब्राह्मनों के इतने बहुत ओबीजी के इतने बहुत बनवासियों के इतने बहुत इनके क्या कभी यह आकलम किसी मीडिया वाले ने किया किसी राजनिता ने कहा कि यह इतने परसंट बहुत सुनियों के इतने परसंट पठानों के इतने परसं देने में काम्याब रही चुकि इसमें कोई शक नहीं उसमें ये जो तीनों हमारे साथी हैं वो चाहे जो कुछ सेमत हो लेकन मैं जो कि दाओं से आता हूं कहीं ने कहीं आयजिया का मसंदेश जो देश में गया हुआ है कि एक हजार वर्ष तो मंदिर तूख रहे ते पहली बा जारात नक्ता है ये सकारात रफटा अगर समाच को जोडने में सांस्क्रिक जोडने में गई तो इस यात्रा का भाजबा को कोई नुकसान नहीं होगा लेकन अगर इन्हों ने इसमें काम नहीं किया तो निशत रूप से कौंग्रेस उसके आत्रा का लाब मिलेगा तो राज जी के तुरज़नतु बाद इस सोमनाद का शिलानयास और सोमनाद का पुन्राथधार कॉंग्रिस के रहते हुए हुआ था यह याद करा पाने में कॉंग्रिस सफल नहीं रहती या कॉंग्रिस याद नहीं कराना जाती भाड़ती दंदापार्टी अपनी उपलदियों के संधर में संदिश ठीक प्रकारते दे पाने में कामियाब रहती है बाजबा ने अपने विचार के संदर में इस पश्टता रखी हुई है क्या कॉंग्रेस भ्रहम से उबरेगी कॉंग्रेस आज तक तैनी कर पाई कि वह अपने आपको मुस्लिमों के हिच्चिंतक के रूप में रखे वही भारती जन्ता पार्टी लगातार प्रक्रिया के तैत या विश्वास दिला पाने में बहुत संक्यक वर्ग को सफल रही कि अगर आपकी चिंता कोई कर रहा है अगर आपके हित तो रखेते हैं अगर आप तो तक हैं जब तक हम हैं ये भी तो एक बड़ा दुंद है रा किनाते हैं कि अगर पसीना भाने का संखल P SARS P avez का como कांग्रेस पाईटी रखिधान नहीताे लिए तो भू पसीना कुछ प्रेास जरूर देता चिंता मड़ी आज नहीं YEAH गल उस पसीने की चंता तो करेंगे अगर पसीन अब बहाद तो तो बहराद आप चारों मेमानों का बहुत बहुत दन्यवाद हमारे इस चर्चा का हिस्सा बनने के लिए समय है अब आज के शेर का उम्मीद को के दिरत हमारा आज का शेर कहता है कि वही चराग हवाओं का जोड तोड़ेंगे कि वही हार के भी जिनके होसले नगए जमील नजर ने ये शेर कमाल का लिखा था क्या राहुल गांदी इस शेर पर बरुज़ा करेंगे दोहार उनके हिस्से में हैं इसके बावजुद भी अगर उनका होसला बरकरार रहा हिम्मत बनी रही और साथ-साथ जो संकल्ब वो जाहिर कर उस पर अमल कर पाया तो तह है कि वह कम से कम एक चुनोती बन कर तो जरू उब रहेंगे देखते हैं राहुल गांदी अपनी पदियात्रा को किस तरीके सा इंजाम देते हैं आज के इस कारकम में इतना है कल फिर मिलते हैं विशे के दाद मुझे दिए आद साले प्राव